फिरोजाबाद थाना दक्षिण क्षेत्र बड़ी छपेटी पर गोदाम मालिक और टिर्री वाले के बीच हुए झगड़े के दौरान विवाद बढ़ गया और इस दौरान फायरिंग और पथराव भी हो गया, जिसमें एक व्यक्ति गंभीर रूप से गोली लगने से घायल व एक अन्य घर से बाहर निकल कर आया घायल व उसके पिता भी घायल हो गए। वहीं गंभीर घायल को चिकित्सक ने मृत घोषित कर दिया। सरकारी ट्रामा सेंटर में नगर विधायक मनीष असीजा के साथ एसएसपी सचिंद्र पटेल, एसपी सिटी संग थाना पुलिस पहुँच गया तो मौके पर भी काफी संख्या में पुलिस बल तैनात थे। बताते चले कि थाना दक्षिण क्षेत्र बड़ी छपेटी पर संजय गुप्ता के गोदाम का माल एक टिर्री वाला उतार रहा था। इस दौरान जहाँ टिर्री वाला खड़ा था, वहीं एक चूड़ी का गोदाम भी था। उसका वाहन बाहर खड़ा था, जिसमें माल लदा था। इस दौरान टिर्री वाला कुछ उस वाहन के माल से टच हो गया, जिसमें कुछ माल क्षतिग्रस्त हो गया। इस बात को लेकर गोदाम से आए व्यक्ति व टिर्री वाले में विवाद हो गया, जिसे एक बार बाहर आकर संजय गुप्ता ने समझा बुझाकर शांत कर दिया। संजय गुप्ता के अनुसार उसके बाद काफी संख्या में दूसरे पक्ष के लोग आ गए। इसके बाद पथराव फायरिंग भी शुरू कर दी, जिसमें वह खुद भी घायल हो गए। उनका बेटा लविश गुप्ता भी गोली लगने से घायल हो गया, तो एक अन्य अमित गुप्ता पुत्र उमाशंकर गुप्ता गंभीर रूप से घायल हो गया। तीनों को जिला अस्पताल के सरकारी ट्रॉमा सेंटर लाया गया, जहां अमित गुप्ता को चिकित्सक ने मृत घोषित कर दिया। वहीं मौके पर कई थानों की पुलिस फोर्स पहुँच गई। SSP Sachindra Patel, SP city, CO city आदि ने मौका मुआयना किया। इसके अलावा नगर विधायक मनीष असीजा भी जिला अस्पताल पहुँच गए। उन्होंने घटना को निंदनीय बताया और कहा कि छोटी सी बात पर इतना बड़ा मामला होना काफी निंदनीय है, जिसमें एक व्यक्ति की जान तक चली गई। इस मामले में वे उच्चाधिकारियों से बात करेंगे, दोषियों पर सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। वहीं एसएसपी सचिंद्र पटेल ने कहा कि घनी आबादी वाला क्षेत्र है, एक गोदाम के पास एक वाहन खड़ा था जिसमें चूड़ी आदि लदी थी, तो कुछ चूड़ी डैमेज हुई तो दोनों पक्षों में विवाद हुआ, पथराव और फायरिंग हुई, जिसमें एक व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हुआ, जिला अस्पताल लाया गया, जहां चिकित्सक ने मृत घोषित कर दिया। मौके पर काफी संख्या में पुलिस बल तैनात है। हमारी पाँच छह टीमें भी लगी हुई है, पूरी घटना की जांच कर रही है। जो भी दोषी होगा सख्त कार्रवाई की जाएगी।
छपैटी एक जगह है, काफ़ी घनी आबादी वाला क्षेत्र है और काफ़ी मिक्स पॉपुलेशन वहाँ रहता है। वहाँ पे एक चूड़ी का गोदाम है और गोदाम के बाहर ही एक वाहन खड़ा था जिसमें ये चूड़ियाँ वगैरह उनकी लदी रहती हैं। उसी चूड़ियों में कोई डैमेज होता है किसी के द्वारा और वहाँ वाद विवाद शुरू होता है। उसके बाद दोनों पक्षों में इसमें पथराव और फायरिंग की घटना हुई, जिसमें एक व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हुए और उनको अस्पताल ले जाया गया, लेकिन वहाँ पे जो है उनकी कैजुअलिटी हो गई। फिलहाल मौके पे काफ़ी मात्रा में पुलिस बल तैनात है। पूरे घटनाक्रम की हम लोग जांच कर रहे हैं और जो भी इसमें दोषी निकल के आए उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। देखिए, जो पीड़ित पक्ष हैं उनके द्वारा बताया गया है कि वहाँ पे पथराव हुआ, फायरिंग हुआ और जो भी उसमें चीज़ें हैं वो सब हम लोग देख रहे हैं और सारे बिंदुओं पर तहकीकात करते हुए हमारी करीब पाँच छः टीमें इसमें लगी हैं पूरे घटना को अनावरण करने के लिए और दोषियों को पकड़ने के लिए।